हेलो एबरिवन वेलकम बैक टू माय चैनल सो गाइस कैसे हो आप सब लोग आई होप आप सब ठीक होंगे और आज मैं आपको बताने वाली हूँ जो आपके दातों में कीडे लग जाते हैं और वो जल्दी से छुटते नहीं है फिर आपके दातों में पेन होने लग जाता है त अगर आप इस नुस्के को करोगे तो आपके दात जो हैं कुछ ही दिनों में एकदम खीड़ मतलब उन पे खीड़े नहीं लगे रहेंगे और आपके दात एकदम वाइट बिलकुल पहले की तरह हो जाएंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले हमें एक बाउल लेनी है और उस बाउल में हमें थोड़ा सा सॉल्ट एट करना है क्योंकि सॉल्ट जो होता है वो हमारे दातों में से कीड़े निकालने के लिए काफी जादा अच्छा होता है दैन हमें उसमें टर्मरिक एट करनी है हल्दी थोड़ी सी हल्दी एट करनी है जो हमारे दातों के लिए एंटि बैक्टेरियल होती है हल्दी सबको पता होगा और ये हल्दी भी हमारे दातों में से कीड़े निकालने के काफी जादा काम आएगी and then आपको इसमें थोड़ा सो जो है सरसो का तेल एड़ करना है और इनको अच्छे से मिला लेना है ये तीनों ही हमारे दातों में से कीड़े रिमूफ करने के बहुत जादा काम आएगा आप लोग खुद इसका रिजल्ट देखोगे देन आपको क्या करना है एक कॉटन लेनी है जिसी की यहाँ पर मैंने ये कॉटन ली है थोड़ी सी और इस कॉटन पर इस लेप की थोड़ी सी दो तीन डॉप डाल के जहां आपके दातों में खीड़े है वहाँ पर तो 5-10 मिनट के लिए रख लेनी है और आपके दातों में अगर पेन होगा तो वह भी बाहर आ जाएगा यह थी मेरी छोटी सी वीडियो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्रीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करें और थेंक यू सो मच बाबाई स्टे हैपी एवरिवान